नमस्कार, जय माता जी दोस्तों। मैं दिनेश भाई जोशी आपका अपने YouTube channel astrologer Dinesh joshi में स्वागत करता हूँ। दोस्तों, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो बेल आइकॉन की घंटे को दबाएँ या सब्सक्राइबर बटन दबाएँ, जिससे आने वाले टाइम में आपको ज्योतिष से संबंधित नई नई समस्याएँ जो चल रही है उसका समाधान आपको मिलता रहेगा। और हमारे ही बनाए हुए किसी वीडियो में हो सकता है आपकी समस्या का समाधान निकल आए, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें, आपके सुझाव हमें बताएँ। दोस्तों, आज अपन जिस आर्टिकल पे चर्चा करेंगे या जिस विषय पे बात करेंगे, ये आज की वर्तमान लाइफ में या यूँ कहे प्रेजेंट में बहुत बड़ा मुद्दा है। हर तीसरे चौथे घर की समस्या खड़ी हो रही है, संतान संबंधी समस्या। हर स्त्री का सपना होता है कि वो मातृत्व धारण करे और संतान को जन्म दे, और हर पुरुष का सपना होता है कि वो पिता बने और अपनी जिम्मेदारी निभाए और संतान सुख प्राप्त करे। इसमें से कुछ लोग ऐसे अभाग्यशाली होते हैं जिनको संतान सुख नहीं मिलता या किसी कारणवश उनको संतान प्राप्ति नहीं होती। तो उसके पीछे बहुत सारे कारणों से हो सकते हैं। शारीरिक तकलीफ हो सकती है, शारीरिक कष्ट पीड़ा या कमी की वजह से भी संतान नहीं हो रही है। पर उसके लिए आज का जो विज्ञान है वो इतना पहुंच चुका है कि उससे आपको संतान संबंधी समस्या का हल आ सकता है अगर आपकी फिजिकल समस्या है तो। अब दूसरी समस्या होती है जादू टोना तंत्र प्रयोग, जिससे किसी स्त्री की कोख बांध दी जाए। मेडिकल रिपोर्ट में आप पति पत्नी की सभी रिपोर्ट सही आ रही है, नॉर्मल आ रही है, फिर भी आपको संतान सुख नहीं हो रहा है, संतान प्राप्त नहीं हो रहा है, तो उसके पीछे क्या कारण हो सकता है? उसके पीछे प्रमुख कारण होता है कोख बंधन का, कि किसी ने आपकी अगर कोख बांध दी है तो संतान उत्पन्न नहीं होगी, कोख बांझ हो जाती है, उससे संतान होती ही नहीं है। अगर कुंडली में ऐसे कोई ग्रह दोष उपस्थित हो रहे तो उसका समाधान भी हो सकता है, लेकिन कोख अगर किसी ने बांध दी है और संतान नहीं हो रही तो कैसे आप सं-, संतान सुख प्राप्त करें, कैसे आप पति पत्नी माता पिता बन सकते हैं? इसके चक्कर में, संतान के चक्कर में बहुत सारे लोग हैं मंदिर मस्जिद के चक्कर काटते हैं, लेकिन वो सुख प्राप्त हो नहीं पाता क्योंकि उनको समस्या की जड़ तक जाने का रास्ता ही नहीं मिलता। तो आज हम आपको बताएंगे कैसे आप बंधी हुई कोख को खोलकर माता-पिता बन सकते हैं और संतान सुख प्राप्त कर सकते हैं।
ये बहुत ही चमत्कारिक सिद्ध प्रयोग है। ये करने से आपको अवश्य संतान प्राप्त हो सकती है और जो आप अभी इन्हीं संतान होने का दुख कष्ट सह रहे हैं, उससे भी आपको मुक्ति मिल सकती है। उसके लिए आपको क्या करना है, काला तिल लाना है, थोड़ा कबूतर या मुर्गी का मांस लेना है, तिल का तेल लाना है, थोड़ी हींग मिलानी है और स्त्री और पुरुष को पाँच दिन तक उससे स्नान करना है और एक माला करनी है लड्डू गोपाल के सामने बैठ के। मंत्र इस प्रकार है, ओम क्रीम क्रीम क्ली क्रू स्वाहा, ओम क्रीम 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 कली क्रू स्वाहा। इस मंत्र का जाप करना है और शरीर के सभी छिद्रों पे उस तेल की मालिश करनी है। इससे बुरी शक्तियों का नाश होगा और जिस स्त्री की कोख बंधन है वो कोख बंधन खुल जाएगी और संतान प्राप्ति का योग बन जाएगा। उसके अलावा अगर कोख बंधन हो रखी है, कोख खुल नहीं रही है, तो फिर इस संकट से मुक्ति पाने के लिए आपको संकट मोचन हनुमान जी की शरण में जाना होगा। उसके लिए आपको मंगलवार या शनिवार के रात को नौ बजे नहा धोकर शुद्ध होकर पूर्वमुखी होकर बैठ जाए, हनुमान जी महाराज की फोटो रख दे, धूप दीप प्रसाद का भोग लगाए, मंत्र का जाप करना है। 108 बार मंत्र बोलना है और सामने जिस स्त्री के संतान नहीं हो रही उसको बिठा दे, एक लोटे में शुद्ध जल भर के लाल धागा उसके अंदर डाल के रख दे और 108 बार मंत्र बोलना है। फिर उसके बाद में वो लाल धागा बाहर निकाल के 21 बार वही मंत्र बोलकर वो पानी स्त्री को पिला दे और धागा स्त्री की कमर में बांध दे। ऐसा करने से शीघ्र कोख बंधन से मुक्ति मिलेगी, उनको संतान होगी और उत्तम संतान होगी। अब जो मंत्र है वो थोड़ा लंबा है, पर ध्यान से सुन ले। ओम नमो नील नील महानील दृष्टि देख कोक खोल फूल फूल बने बैठे चतुराए चले अमुक के पेड़ के फल फूल की हानि हो तो राजा राम की दुहाई, हनुमान जी की दुहाई, शब्द साचा पिंड काचा फूरो मंत्र ईश्वर वाचा सतनाम आदेश गुरु का। मंत्र इस प्रकार है, वापस एक बार सुन लीजिए। ओम नमो नील नील महानील दृष्टि देख कोक खोले फूल चुने बैठे चतुराई चले अमुक के पेड़ के फूल फूल की हानि हो तो राजा राम की दुहाई, हनुमान जी की दुहाई, शब्द साचा पिंड काचा, पूरे मंत्र ईश्वर वाचा, सतनाम आदेश गुरु का। ये मंत्र आपको 108 बार बोलना है। ऐसा करने से संतान संबंधी समस्या समाप्त हो जाएगी और आपको शीघ्र संतान होगी। अगर ये करने के बाद में भी आपको संतान सुख प्राप्त नहीं हो रहा है और आप संतान चाहते हैं तो उसके लिए फिर आप हमारे नंबरों पर संपर्क करें। आप सभी मित्रों की समस्या का समाधान किया जाएगा, निकाल किया जाएगा, योग्य पूजा पाठ की जाएगी, जिससे आपके कष्ट से मुक्ति मिले और आपको संतान उत्पन्न हो। हमसे जुड़ने के बाद सैकड़ों लोगों के जीवन में परिवर्तन आया है। आप भी उस परिवर्तन का हिस्सा बने और अपना जीवन आनंद मंगलमय बनाएं। इसी के साथ अब मैं दिनेश भाई जोशी आपसे विदा लूँगा। हर हर महादेव।